हमारी बॉडी का सबसे स्मॉलेस्ट फंक्शनल यूनिट यानी कि सेल अगर ग्रुप्स में पाया जाए किसी एक फंक्शन को करने के लिए तो हम इसे टिश्यू भी कहते हैं। हम इंसान की बॉडी में अलग-अलग तरीके के टिश्यू हैं, blood tissue, nerve tissue, muscle tissue. अगर हम प्लांट्स की बात करें तो इनके भी बॉडी में जाइलम, फ्लोएम, ये अलग-अलग तरीके के टिश्यू हैं और भी बहुत सारे टिश्यूज हैं इसमें। इन्हीं के बारे में आज के इस चैप्टर नंबर 6 यानी कि टिश्यूज चैप्टर में हम line by line Hindi explanation के साथ पढ़ रहे होंगे different type of tissues found in our body and in plants body. तो चलिए शुरू करते हैं Hindi line by line NCERT explanation. Hey everyone, welcome to another chapter from class 9th NCERT Science। और आज की इस वीडियो में चैप्टर नंबर 6 यानी टिश्यूज पढ़ने वाले हैं मेरे दोस्त। ये चैप्टर तभी पढ़ना जब इसके पहले वाला chapter the fundamental unit of life जो बायोलॉजी का पहला चैप्टर है, इसको आपने पढ़ लिया है। ऊपर इंफॉर्मेशन बटन पर आपको वीडियो मिल जाएगी, डिटेल्ड वीडियो है with best ever visuals created by educational Hix. उस वीडियो को जरूर जाकर देखना। चलिए शुरू करते हैं line by line Hindi explanation of this chapter which is called tissues. अच्छा, टिश्यूज का मतलब क्या होता है? अगर हम साधारण सिंपल भाषा में बात करें तो टिश्यूज का मतलब क्या होता है? ग्रुप ऑफ सेल्स। जी हाँ, बहुत सारे सेल्स को मिलाकर बनता है टिश्यूज और इनका एक स्पेशल फंक्शन होता है। हमारे शरीर में, प्लांट्स की बॉडी में, इंसेक्ट्स की बॉडी में हर सेल का एक अपना फंक्शन होता है। सेम फंक्शन करने वाले बहुत सारे सेल्स एक साथ आ जाते हैं तो इसको हम कहते हैं टिश्यूज। I hope आपको टिश्यूज पता चल गया होगा क्या है। From the last chapter we recall that all living organisms are made of cells. हमें पता है, पिछले चैप्टर में हमने पढ़ा है कि इस दुनिया में जितने भी जीवित ऑर्गेनिज्म है, चाहे वो इंसान है, जानवर है, पेड़ पौधा है, वो सभी एक स्मॉलेस्ट बिल्डिंग ब्लॉक से मिलकर बने जिसका नाम सेल होता है। जैसे हमारा घर ईंट से बनता है, सबसे स्मॉलेस्ट यूनिट होता है, वैसे ही हमारी बॉडी सेल से मिलकर बनी है जो कि इसका सबसे स्मॉलेस्ट यूनिट है। इन यूनिसेलुलर ऑर्गेनिजम्स हमें पता है कि भाई दो तरीके के ऑर्गेनिजम्स हैं। तो पहले हम सिंगल सेल की बात करते हैं। ऐसे ऑर्गेनिज्म जिनके पास सिंगल सेल है, ये सिंगल सेल ही सभी बेसिक फंक्शंस परफॉर्म करता है। जैसे हर ऑर्गेनिजम्स का जिंदा रहने के लिए कुछ बेसिक फंक्शन है। एक ही सेल जिनके पास होता है वो एक ही सेल से सभी काम करते हैं। जैसे हम एग्जांपल लेते हैं अमीबा का, आपने पढ़ा है nutrition in amoeba, fundamental unit of life वाले में हम पढ़ चुके हैं इसको। तो कहा गया है कि भाई एग्जांपल लेते हैं अमीबा का। अमीबा एक सिंगल सेल है जो सभी काम करता है, चाहे अमीबा के मूवमेंट की बात हो, चाहे अमीबा के खाना खाने की बात हो। अमीबा ऑक्सीजन लेता है, कार्बन डाइऑक्साइड छोड़ता है, गैसियस एक्सचेंज करता है या वेस्ट मटेरियल को बाहर निकालता है। ये सभी काम अमीबा के सिंगल सेल से ही हो पाता है, क्योंकि amoeba is a यूनिसेलुलर ऑर्गेनिज्म, इसके पास सिंगल सेल है ही, तो जब एक ही सेल है तो एक ही सेल से ये सारे काम ये करता है। लेकिन अगर हम मल्टी सेलुलर ऑर्गेनिजम्स की बात करें जिनके पास बहुत सारे सेल्स हैं, there are millions of cells in multi cellular organisms. हम इंसानों की बात करें, हमारे पास लाखों करोड़ों की संख्या में सेल्स हैं। Most of this cells are specialised to carry out specific functions. हमारे शरीर में जितने भी सेल्स हैं वो स्पेशलाइज्ड हैं, मतलब उनको एक काम असाइन कर दिया गया है कि भैया तुम यही काम करोगे। होता क्या है कि नर्व सेल्स का काम ऐसा थोड़ी है कि नर्व सेल्स हमारा ब्लड का काम करने लगेगा, ब्लड सेल्स नर्व सेल्स का काम करने लगेगा, बिल्कुल नहीं। अगर वो ब्लड सेल्स है तो उसका एक स्पेसिफिक फंक्शन है, अगर वो नर्व सेल है तो उसका एक स्पेसिफिक फंक्शन है, अगर वो मसल सेल है तो उसका भी एक अपना काम दिया गया है उसे, जो वो दिन रात करता रहता है। जैसे मसल सेल का काम क्या होता है, मूवमेंट का। ब्लड सेल का काम क्या होता है, ट्रांसपोर्टेशन का। नर्व सेल का काम क्या होता है, सिग्नल्स पहुंचाने का। अच्छा, आगे बढ़ते हैं। Each specialised function is taken up by a different group of cells. मैंने कहा कि भाई देखो, सेल्स पे अपना अपना एक काम होता है उनका, मसल सेल का अपना काम होता है, ब्लड सेल का अपना काम होता है, नर्व सेल का अपना काम होता है, लेकिन ये सेल्स अकेले नहीं होते हैं। Each specialised function is taken by different groups of cells. ध्यान रखना, हमारी बॉडी में जो भी काम होता है वो कोई एक सेल नहीं कर सकता। जैसे हम ब्लड की बात करें, हमारे, अ, नसों में आपको पता है ब्लड दौड़ता रहता है, खून दौड़ता रहता है ना। अब ये ब्लड सेल्स जो है ना, एक ब्लड सेल नहीं है, ये पूरा ग्रुप ऑफ सेल्स हैं जो क्या काम करते हैं, transportation of oxygen, transportation of food, transportation of hormones, ये सब काम होता है ब्लड का। तो एक सेल के बस की बात नहीं है, ये सभी सेल, सभी ब्लड सेल्स मिलके काम करते हैं। वैसे ही सिग्नल पहुंचाने की बात आती है तो वो भी नर्व सेल्स होते हैं, ग्रुप ऑफ नर्व सेल्स होते हैं जो सिग्नल पहुंचाते हैं, ग्रुप ऑफ मसल सेल्स होते हैं जो मूवमेंट का काम करते हैं। तो कोई भी फंक्शन हमारी बॉडी में होता है वो एक सेल नहीं करता, बल्कि ग्रुप ऑफ सेल्स करते हैं। और these cells carry out only a particular function, they do it very efficiently. कहा गया है कि भाई हर सेल को अपना काम दिया गया है और वो काम ये सेल बहुत ही इफिशियंटली करते हैं, बहुत ही अच्छे से करते हैं। इनसे अच्छा वो काम हमारी बॉडी का कोई अदर सेल नहीं कर सकता। जैसे हम इंसानों की बात करें, ह्यूमन बींग्स की बात करें, तो जो हमारे अंदर मसल सेल्स होता है, contract and relax to cause movement. हमारी जो मसल सेल्स होते हैं पहले वो कॉन्ट्रैक्ट करता है, मतलब एक मसल सेल दूसरे मसल सेल से रगड़ता है, उसकी वजह से हमारी बॉडी मूव कर पाती है। कॉन्ट्रैक्ट करता है और रिलैक्स करता है। ये क्या है? ये एक मूवमेंट है, ठीक है। ये मूवमेंट है जो हमारे मसल सेल करते हैं, जिसकी वजह से हमारा हाथ हिल पाता है, हमारी मुंडी इधर उधर हो पाती है। ये सब muscle cells contract and relax करते हैं, इसकी वजह से हमारी बॉडी मूव कर पाती है। अच्छा, ऐसे ही नर्व सेल्स की बात करें तो नर्व सेल्स का काम होता है कैरी मैसेजेस, मैसेजेस को कैरी करना। ब्लड सेल्स का काम होता है ऑक्सीजन, फूड और हार्मोन्स को ट्रांसपोर्ट करना, वेस्ट मटेरियल को ट्रांसपोर्ट करना। अच्छा, प्लांट्स में अगर हम बात करें तो आपने नाम सुना होगा वैस्कुलर टिश्यूज। कौन-कौन से वैस्कुलर टिश्यूज होते हैं प्लांट में, ये बताओ। दो, एक जाइलम, एक फ्लोएम। तो वैस्कुलर टिश्यूज का काम क्या होता है? Conduct food and water from one part of the plant to other parts. देखो ये वैस्कुलर टिश्यूज कैसे बने, टिश्यू ही कैसे बनता है, टिश्यू ग्रुप ऑफ सेल से बनता है, ठीक है। तो जो वैस्कुलर टिश्यूज जिन सेल से मिलकर बना है वो सेल्स का काम क्या होता है? फूड वाटर को एक हिस्से से प्लांट के दूसरे हिस्से में पहुंचाना, ठीक है। और ये काम करने में ये सेल्स एक्सपर्ट होते हैं, ये बहुत ही इफिशियंटली ये काम करते हैं। So multicellular organisms so division of labour. तो क्या हम ये कह सकते हैं कि जितने भी मल्टी सेलुलर ऑर्गेनिजम्स होते हैं उनकी बॉडी में अलग-अलग काम करने के लिए अलग-अलग सेल्स हैं? क्या डिवीजन ऑफ लेबर है इनकी बॉडी में? बिल्कुल है। अलग-अलग तरीके के सेल अलग-अलग काम करते हैं। जो डाइजेशन वाले सेल हैं वो खाने को डाइजेस्ट करते हैं, जो न्यूट्रिशन वाले सेल हैं वो खाने को न्यूट्रिशन लेते हैं, जो रेस्पिरेशन वाले सेल हैं वो रेस्पिरेशन करने में मदद करते हैं। तो I hope आपको यहां तक बिल्कुल अच्छे से समझ में आ रहा होगा, है ना। अच्छा आगे चलते हैं, क्या लिखा है कि cells specializing in one function are often grouped together in the body. कहा गया है कि भाई ऐसे सेल्स जो एक जैसा काम करते हैं इसलिए इनको बॉडी में एक ही जगह ग्रुप करके रखा गया है। This means that a particular function is carried out by a cluster of cells at a definite place in the body. अब ये बहुत ही इंपॉर्टेंट चीज है, ठीक है। इसको मैं हाईलाइट करने की कोशिश करता हूं, इसको मैं हाईलाइट करने की कोशिश करता हूं। क्या लिखा गया है कि भाई this means that, this means that a particular function is carried out by a cluster of cells at a definite place in the body. हमारे शरीर में जितना भी काम होता है, जितना भी फंक्शन होता है, वो ग्रुप ऑफ सेल्स करते हैं, स्पेशलाइज्ड ग्रुप ऑफ सेल्स होते हैं। जैसे हमारे काम, हमारे शरीर में कौन-कौन से फंक्शंस होते हैं, मैंने बताया आपको, रिस्पायरेशन, न्यूट्रिशन, डाइजेशन। अब ये अलग-अलग काम करने के लिए अलग-अलग ग्रुप ऑफ सेल्स हैं जो हमारी बॉडी में एक फिक्स जगह पाए जाते हैं। अब डाइजेशन के सेल्स सर में तो पाए नहीं जाएंगे, पेट में ही पाया जाएगा। तो वही कहा जा रहा है कि भाई इन सेल्स का ना अपना अपना एक प्लेस होता है, एक डिफाइनाइट प्लेस होता है, इसी प्लेस पे ये पाए जाते हैं। This cluster of cells called a tissue. इन्हीं ग्रुप ऑफ सेल्स जो एक काम करते हैं और एक पर्टिकुलर जगह पर पाए जाते हैं, इन्हीं ग्रुप ऑफ सेल्स को हम नाम देते हैं टिश्यू का। अब समझ में आया टिश्यू क्या होता है? टिश्यूज हमारे बॉडी में बिल्कुल ऐसे अरेंज किए जाते हैं, is arranged and designed so as to give the highest possible efficiency of functions. हमारे जो टिश्यूज हैं, हमारी बॉडी के जो अलग-अलग टिश्यूज हैं, जैसे muscle tissues, blood tissues, nerve tissues, इनको इस तरीके से बनाया गया है, इन इसको इस तरीके से हमारी बॉडी में अरेंज किया गया है कि भाई ये अपना काम बिल्कुल हाईएस्ट पॉसिबल इफिशियंसी में कर पाए, वो अपना काम बहुत ही अच्छे तरीके से कर पाए। बिल्कुल इसी तरीके से हमारी बॉडी में टिश्यूज को अरेंज किया गया है। जैसे आपने ब्लड सेल्स को अगर देखा होगा, ब्लड सेल्स गोल गोल होते हैं। इनका डिजाइन गोल इसलिए किया गया है ताकि इनका काम है फ्लो करने का, ये आसानी से फ्लो कर सके, ठीक है, हमारी नसों के अंदर बह सके। तो जो टिश्यूज होते हैं वो हमारी बॉडी में अरेंज किए गए हैं और डिजाइन किए गए हैं बहुत ही व्यवस्थित तरीके से, ताकि वो हमारी बॉडी फंक्शन को बहुत ही इफिशियंटली कर पाए। समझ में आया? कुछ एग्जांपल ले लेते हैं टिश्यू के, जैसे ब्लड एक टिश्यू है, फ्लोएम जो प्लांट के अंदर होता है ये भी एक टिश्यू है, जाइलम फ्लोएम आपने सुना होगा। मसल्स हमारे, ये भी एक टिश्यू का एग्जाम्पल है। ये सब सेल से मिलकर बने हैं, ब्लड सेल से मिलकर ब्लड टिश्यू बनता है, फ्लोएम सेल से मिलकर फ्लोएम टिश्यू बनता है, मसल सेल्स से मिलकर मसल टिश्यू बनता है। ये सभी टिश्यूज के एग्जाम्पल हैं। A group of cells that are similar in structure and work together to achieve a particular function forms a tissue. अगर आपसे कोई पूछे कि what is tissue, तो this is the correct definition of a tissue. Definition हमारी यही लिख सकते हो आप। क्या लिख सकते हो कि भाई ऐसे ग्रुप ऑफ सेल्स जो स्ट्रक्चर में एक जैसे हों और जो एक साथ काम करें ताकि एक ही लक्ष्य हो इनका, वही मिलकर टिश्यू बनाते हैं। मतलब ऐसे ग्रुप ऑफ सेल्स जो एक ही काम कर रहे हों साथ में, उनको हम टिश्यू कहते हैं। ठीक है, जैसे मान लेते हैं, एग्जाम्पल एक लेते हैं, बहुत सारे ऐसे गोले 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 ब्लड सेल्स हैं। ठीक है, तो अब ये जो ब्लड सेल्स हैं इन सभी का एक ही काम है। क्या करने का काम है इनका? फ्लो करने का काम है, बहने का काम है। तो ये सभी जो सेल्स हैं इनको हम टिश्यू कहेंगे क्योंकि इनका पर्टिकुलर फंक्शन है। इन सभी सेल्स का एक ही काम है ना, फ्लो करने का, इसलिए हम इसको टिश्यू कहेंगे। मान लो एक ब्लड सेल्स है, एक नर्व सेल है, एक मसल सेल है, तो तुम इसको टिश्यू नहीं कहोगे। एक तरीके के सेल्स और एक स्ट्रक्चर वाले सेल्स को ही हम टिश्यू कहते हैं। आपको इस डेफिनेशन से पता चल गया होगा। तो I hope कि इस चैप्टर का इंट्रोडक्शन बहुत अच्छे से समझ में आया होगा। अगर इंट्रोडक्शन समझ लिया है तो एक क्वेश्चन आपके दिमाग में जरूर आ रहा होगा कि क्या प्लांट्स और एनिमल्स सेम टाइप के टिश्यूज से बने हैं? क्या हमारे बॉडी में जो टिश्यूज होते हैं वही टिश्यूज प्लांट की बॉडी में होते हैं क्या? सोचो और पता लगाओ। पता लगाने के लिए ये वाला जो पैराग्राफ हम पढ़ रहे हैं इसको मेरे साथ पढ़ो। क्या करना है हमें? Let us compare their structure and functions. चलो हम क्या करते हैं कि एक तरफ हम बना लेते हैं प्लांट्स को, प्लांट्स, कोई भी प्लांट हो सकता है, घास फूस कुछ भी हो सकता है, और हम इंसान बना लिए, ठीक है। अब देखो, अब एक बात बताओ कि do plants and animals have the same structure? क्या इनकी बनावट एक जैसी होती है क्या? बिल्कुल नहीं भाई, हम इंसान अलग तरीके से बने हैं, हमारा सर होता है, पैर होता है, पांव होता है। प्लांट में सर पैर पांव हाथ थोड़ी होता है, तो हमारा स्ट्रक्चर तो बिल्कुल डिफरेंट है। क्या हमारा फंक्शन एक जैसा है? क्या हम दोनों सेम काम करते हैं क्या? प्लांट जैसा काम करता है वैसा हम भी काम करते हैं? बिल्कुल नहीं मेरे भाई, प्लांट एक जैसा एक जगह फिक्स रहता है, हम इंसान एक जगह फिक्स नहीं रहते, हम तो हिलते डुलते रहते हैं ना। तो इन दोनों डिफरेंसेस से हमें ये पता चलता है कि हमारा काम भी प्लांट्स से अलग है, हमारा स्ट्रक्चर भी प्लांट्स से अलग है। तो हो सकता है हमारे अंदर टिश्यूज भी अलग-अलग तरीके के हों, हो सकता है, अभी पता नहीं है, वो हम पता करेंगे इसी चैप्टर में आगे, ठीक है। तो चलिए पढ़ते हैं। कहा गया है कि there are noticeable differences between the two. हमें पता है कि प्लांट्स एंड एनिमल्स में बहुत डिफरेंसेस होते हैं। क्या-क्या होते हैं? सबसे पहला देख लो, पहला डिफरेंस देख लो प्लांट एंड एनिमल में। कहा है कि प्लांट्स आर स्टेशनरी, जो पौधे होते हैं वो एक जगह खड़े रहते हैं, फिक्स रहते हैं, दे डू नॉट मूव, वो चलते फिरते नहीं है। ये तो पता ही है, कोई पेड़ चलता फिरता दिखा क्या तुमको? अगर ऐसा कोई चलता फिरता पेड़ दिख जाए तो भागना भूत हो सकता है। कह रहा है कि प्लांट भाई चलते फिरते नहीं है, वो एक जगह फिक्स रहते हैं। Since they have to be upright, plants को सीधा खड़ा रहना होता है, उनको ऊपर और उगना होता है और उगना होता है। They have a large quantity of supportive tissue. एक क्वेश्चन यहां पर आ सकता है कि why plants have large quantity of supportive tissue. Supportive tissue क्या होते हैं? ये ऐसे टिश्यूज होते हैं जो बॉडी को सीधा खड़ा करने में मदद करते हैं, हमारी बॉडी को सपोर्ट प्रोवाइड करते हैं ताकि हमारी बॉडी सीधा खड़ा रह सके। तो प्लांट्स को अपराइट खड़ा होना होता है, आपको पता है प्लांट्स को सीधा खड़ा रहना होता है, और इसलिए प्लांट्स के अंदर सपोर्टिव टिश्यू बहुत ज्यादा पाए जाते हैं। The supportive tissue generally has dead cells. ये सपोर्टिव टिश्यू क्यों है? क्योंकि ये बहुत ही ज्यादा ठोस होते हैं, बहुत ही ज्यादा स्ट्रांग होते हैं। स्ट्रांग क्यों होते हैं? क्योंकि इनके अंदर के जो सेल्स होते हैं ना वो डेड हो चुके होते हैं। समझ में आया? तो पहला डिफरेंस हमने देख लिया कि प्लांट्स के अंदर ज्यादातर सपोर्टिव टिश्यू होता है जो कि डेड सेल से मिलकर बनता है, लेकिन एनिमल्स के अंदर ऐसा नहीं होता। Animals on the other hand move around in search of food. हम जानवर खाने की खोज में यहां वहां दौड़ते हैं, भागते हैं। हम साथी की खोज में जाते हैं जिससे हमें रिप्रोडक्शन करना है, बच्चे पैदा करना है, हमें घर खोजना होता है अपने लिए। तो इन सब के लिए हम मूव करते हैं, इन सब के लिए हम अपना हाथ पैर डुलाते हैं, चलते हैं फिरते हैं, एक जगह से दूसरी जगह जाते हैं। They consume more energy as compare to plants. हम इंसान प्लांट्स के मुकाबले बहुत ज्यादा एनर्जी खर्च करते हैं, क्योंकि भाई हम इंसानों का दिन भर में कितना काम होता है, इतनी एनर्जी खर्च होती है। प्लांट्स का क्या काम होता है? प्लांट्स का तो सिर्फ फोटोसिंथेसिस में एनर्जी खत्म होती है, सिर्फ खाना बनाने में। लेकिन हम इंसानों का बहुत डिफरेंट डिफरेंट बोलने में, चलने में, भागने में, एक्टिविटी करने में, इन सभी में एनर्जी खत्म होती है। तो वही कहा गया है कि हम जो एनिमल्स होते हैं हम एनर्जी ज्यादा कंज्यूम करते हैं प्लांट्स के मुकाबले, इसलिए हमारे जो टिश्यूज होते हैं वो लिविंग सेल्स से मिलकर बने होते हैं। Most of the tissues they contain are living. Another difference between animals and plants is in pattern of growth. हम जानवरों में और पौधों में एक डिफरेंस और भी है कि हम ग्रो कैसे करते हैं। भाई प्लांट्स अलग तरीके से ग्रो करते हैं, हम एनिमल्स अलग तरीके से ग्रो करते हैं। कैसे? देखो लिखा है कि the growth of plant is limited to certain regions. Plant का हर एक पार्ट ग्रो नहीं करता, बल्कि प्लांट के कुछ ही हिस्से हैं, केवल सर्टेन रीजंस हैं जो ग्रो करते हैं। जैसे प्लांट का अगर हम बात करें तो शूट यानी जो सबसे टॉप वाला इलाका होता है, प्लांट का रूट और प्लांट का जो गर्थ होता है यानी स्टेम वाला इलाका, केवल यही सब ग्रो करते हैं। ये हम डिटेल में पढ़ेंगे नीचे वैसे, ठीक है। तो कहा गया है कि प्लांट की जो ग्रोथ होती है वो केवल कुछ ऑर्गन्स तक लिमिटेड होती है। प्लांट का हर एक ऑर्गन ग्रो नहीं करता है। While this is not so animals, लेकिन ऐसा जानवरों में नहीं होता। हम जानवरों में हर एक पार्ट हमारा ग्रो करता रहता है। There are some tissues in plants that divide throughout their life. These tissues are localized in certain regions. कहा गया है कि भाई प्लांट्स के अंदर कुछ ऐसे टिश्यूज होते हैं जो पूरी जिंदगी डिवाइड होते रहते हैं, यानी ग्रो करते रहते हैं। ये केवल और केवल प्लांट के स्पेसिफिक इलाके में पाए जाते हैं, प्लांट के सर्टेन रीजन पर पाए जाते हैं, ठीक है। ये कहां कहां होते हैं ये हम नीचे पढ़ेंगे कि भाई प्लांट का कौन सा हिस्सा ग्रो करता है, ये जो ग्रोइंग टिश्यूज होते हैं वो प्लांट के किस पार्ट में पाए जाते हैं, ये मैं सब बताऊंगा। Based on the dividing capacity of the tissues, various plant tissues can be classified as growing और meristematic tissue and permanent tissue. कहा गया है कि भाई based on the dividing capacity, हमें पता है कि प्लांट के केवल कुछ ही हिस्से होते हैं जो ग्रो करते हैं, तो इसी बेस पर हमारे पास प्लांट के अंदर दो तरीके के टिश्यूज पाए जाते हैं। पहला मेरिस्मेटिक या इसको हम ग्रोइंग टिश्यू भी कहते हैं, और दूसरा होता है परमानेंट या ये आप इसको कह सकते हो नॉन ग्रोइंग टिश्यू। ये ग्रो नहीं करते, ये बॉडी को सपोर्ट करने का काम करते हैं, ये प्लांट बॉडी को सीधा खड़ा रहने में मदद करते हैं, इसलिए इनको हम परमानेंट टिश्यू कहते हैं। मेरिस्मेटिक टिश्यू का काम होता है सेल्स को डिवाइड करना, ग्रो करना प्लांट को। तो ये दो तरीके के टिश्यूज पाए जाते हैं हमारे प्लांट के अंदर। Cell growth in animal is more uniform. हमारे अगर जानवरों की बात करें तो हमारे अंदर, हमारी बॉडी में हमारा हर एक सेल ग्रो करता है, इसलिए हमारे बॉडी में कोई डिवाइडिंग और नॉन डिवाइडिंग रीजंस नहीं होता। जैसे प्लांट में कहें तो प्लांट में कुछ हिस्से ग्रो करते हैं, कुछ हिस्से ग्रो नहीं करते हैं, लेकिन हमारे अंदर, हम जानवरों के अंदर, हम इंसानों के अंदर ये जो सेल डिवीजन का काम होता है ये बहुत ही ज्यादा स्पेशलाइज तरीके से किया जाता है, ये बहुत ही यूनिफॉर्म होता है, लगातार होता रहता है। हमारे बॉडी का हर एक पार्ट ग्रो करता है, जिंदगी भर ग्रो करता रहता है, और इसलिए there is no such demarcation of dividing and non-dividing regions in animals. हम जानवरों के अंदर कोई ऐसा डिवाइडिंग और नॉन डिवाइडिंग टिश्यूज नहीं होते, हमारे अंदर जितने भी टिश्यूज हैं सब डिवाइड करते रहते हैं। तो आपको इतना तो समझ में आ गया होगा मेरे ख्याल से। चलिए आगे चलते हैं। The structural organisation of organs and organ system is far more specialised and localised. ध्यान रखना, specialised and localised in complex animals. अगर कॉम्प्लेक्स एनिमल्स की बात करें तो आप ही बताओ कॉम्प्लेक्स एनिमल कौन-कौन से होते हैं। भाई हम इंसान कॉम्प्लेक्स एनिमल है। जो जानवर हमारी धरती पर पाए जाते हैं, शेर हो गया, टाइगर हो गया, गाय हो गई, भैंस हो गया, ये सब कॉम्प्लेक्स एनिमल होते हैं। तो हम कॉम्प्लेक्स एनिमल्स का जो ऑर्गन होता है और साथ-साथ में ऑर्गन से मिलकर जो ऑर्गन सिस्टम होता है, सबसे पहले तो वो अपने काम को करने में माहिर होता है, स्पेशलाइज्ड होता है और किसी एक जगह पर लोकलाइज्ड होता है। ठीक है, हम इंसानों के अंदर ऐसा होता है, लेकिन प्लांट्स के अंदर चाहे वो बहुत ज्यादा कॉम्प्लेक्स प्लांट ही क्यों ना हो, इन प्लांट्स के अंदर कोई स्पेशलाइज्ड और लोकलाइज्ड ऑर्गन और ऑर्गन सिस्टम नहीं होते हैं। प्लांट्स के अंदर कुछ ही ऑर्गन्स होते हैं जो किसी निश्चित जगह पर पाए जाते हैं, अदरवाइज ज्यादातर ऑर्गन्स उनके स्पेशलाइज्ड नहीं होते हैं, वो सब काम कर लेते हैं। ठीक है, लेकिन हम जानवरों की बात करें तो हमारा ऑर्गन, ऑर्गन सिस्टम केवल एक ही काम कर सकता है और इस काम को बहुत ही इफिशियंटली करता है, इसलिए इसको एक निश्चित जगह पर फिक्स कर दिया जाता है हमारी बॉडी में। जैसे अगर हम बात करें हमारे स्मॉल इंटेस्टाइन, लार्ज इंटेस्टाइन की, तो ये एक ऐसा ऑर्गन सिस्टम है जिसका काम है खाने को डाइजेस्ट करना, इसलिए ये नीचे वाले इलाके में पाया जाता है। इसका जो लोकेशन है वो नीचे वाले इलाके में है। डाइजेशन के बाद स्मॉल इंटेस्टाइन और लार्ज इंटेस्टाइन में फूड जाता है। This fundamental difference reflects the difference modes of life pursued by these two major group of organism. अब इतने सारे जो अंतर हमने देखे, यही कारण है कि भाई प्लांट्स और एनिमल, ये जो दो मेजर ग्रुप ऑफ ऑर्गेनिजम्स हैं, ये अलग-अलग तरीके की जिंदगी जीते हैं, डिफरेंट मोड्स ऑफ लाइफ जीते हैं, particularly in their different feeding methods. अगर हम अपने खाने की बात करें, हम इंसानों की, तो हम दूसरों पे डिपेंड रहते हैं। हम क्या हैं, हम हेटेरोट्रॉप्स हैं। लेकिन अगर प्लांट्स के खाने की बात करें तो वो ऑटोट्रॉप्स हैं, वो अपना खाना खुद ही बनाते हैं। तो हमारा जो फीडिंग मेथड है वो बिल्कुल अलग है। Also they are differently adapted for a sedentary existence. जो प्लांट्स होते हैं वो एक जगह स्थिर रहने के लिए उनका जो बॉडी जो डिजाइन किया जाता है, प्लांट्स की जो बॉडी डिजाइन है वो इसलिए डिजाइन की गई है क्योंकि उनको जिंदगी भर एक ही जगह खड़ा रहना है। ऑन द अदर हैंड अगर हम एनिमल्स की बात करें तो हमें पूरे जिंदगी एक्टिव लोकोमोशन करना है, एक जगह से दूसरे जगह जाना है, इसलिए हमारी बॉडी उस तरीके से डिजाइन की गई है। ठीक है, अच्छा, तो बहुत सारे कारण है जो हम इस चैप्टर में इंट्रोडक्शन में पढ़ रहे हैं। आगे लिखा है contributing to this difference in organ system design. भाई साहब यही सारे डिफरेंस है। पहले तो खाने में अंतर है, दूसरा, अ, जो प्लांट्स होते हैं वो एक जगह ही रह सकते हैं, लेकिन हम इंसान एक जगह से दूसरी जगह जा सकते हैं। यही सब कारण है कि हमारे जो ऑर्गन सिस्टम्स हैं वो बिल्कुल अलग-अलग तरीके से डिजाइन किए गए हैं। प्लांट के अंदर जो ऑर्गन है, ऑर्गन सिस्टम है, वो अलग तरीके से डिजाइन किया गया है। हम इंसानों के अंदर जो ऑर्गन है, ऑर्गन सिस्टम है, वो बिल्कुल अलग तरीके से डिजाइन किया गया है। समझ में आ रहा है? फील आ पा रहा है कि नहीं? बिल्कुल आ रहा होगा। चलिए आखिरी लाइन चलते हैं इंट्रोडक्शन का। लिखा है कि it is with reference to those complex animal and plant bodies that we will now talk about the concept of tissues in some details. आज के इस चैप्टर में हम कुछ कॉम्प्लेक्स एनिमल, जैसे हम इंसानों की बात कर लें, और भी बहुत सारे जानवर और प्लांट की बॉडी में जो टिश्यूज पाए जाते हैं, अलग-अलग तरीके के टिश्यूज के जो कॉन्सेप्ट हैं, वो हम डिटेल में पढ़ रहे होंगे इस चैप्टर में, और मैं आपको डिटेल में समझा रहा हूंगा line by line. Now we will be doing some questions. जो भी हमने अभी तक पढ़ा है उस पर बेस्ड कुछ क्वेश्चन है। पहला, टिश्यू किसे कहते हैं? आपसे कोई पूछता है व्हाट इज अ टिश्यू, तो क्या आंसर आना चाहिए आपका? सबसे पहले आप लिखोगे कि भाई ग्रुप ऑफ सेल्स। ये बहुत ही कॉमन सा डेफिनेशन है, आपने पहले से ही इसको पढ़ रखा होगा कि ग्रुप ऑफ सेल्स को हम टिश्यूज कहते हैं। बट आप नाइन्थ में हो तो आपको दो बातें और बोलनी पड़ेंगी। पहला, भाई ऐसे ग्रुप ऑफ सेल्स जिनका स्ट्रक्चर एक जैसा हो, जिनका सिमिलर स्ट्रक्चर हो, और दूसरी जिनका सिमिलर फंक्शन हो, सिमिलर फंक्शन, जिनका काम एक जैसा हो और जिनकी बनावट एक जैसी हो, बिल्कुल ऐसे ग्रुप ऑफ सेल्स को ही हम टिश्यू कहेंगे। मान लो एक ब्लड सेल है, एक आपके पास नर्व सेल रख दिया गया, एक मसल सेल रखा गया है, तो क्या इसको टिश्यू कहोगे? ये भी तो ग्रुप ऑफ सेल्स हुए ना। बिल्कुल नहीं, क्योंकि इनका फंक्शन अलग-अलग है। अच्छा, मान लो बहुत सारे ब्लड सेल्स हैं, गोल-गोल होते हैं ब्लड सेल्स, बहुत सारे ब्लड सेल्स हैं, तो क्या इनको तुम टिश्यू कहोगे? बिल्कुल कहोगे, क्योंकि इनका स्ट्रक्चर भी एक जैसा है, इनका काम भी एक जैसा है। इज इट ओके? समझ गए होगे टिश्यू क्या होता है। Moving to second question, what is the utility of tissues in multicellular organisms, यानी हम इंसानों के अंदर, जानवरों के अंदर टिश्यूज का क्या काम होता है? तो भाई ये तो बड़ा ही फनी सा क्वेश्चन हुआ। अलग-अलग टिश्यूज होते हैं हमारे बॉडी में जिनका अलग-अलग काम होता है, तो आप क्या लिखोगे? आप बहुत सारे एग्जाम्पल दे सकते हो। जैसे अगर हम मसल टिश्यूज की बात करें तो इनका काम होता है मूवमेंट का। हमारी बॉडी में जितनी भी हलचल होती है वो मसल टिश्यूज की वजह से हो पाती है। ब्लड टिश्यूज के बारे में अगर बात करें तो जो ऑक्सीजन हमारी बॉडी में पहुंचता है अलग-अलग हिस्से पे, जो हमारे बॉडी में न्यूट्रिएंट्स अलग-अलग बॉडी पार्ट्स पे पहुंचते हैं एनर्जी के फॉर्म में, वो सब ब्लड टिश्यूज का काम होता है। तो different type of tissues do different works in multicellular organisms. और अगर आपने इसे पढ़ लिया है तो अब चलते हैं इस चैप्टर के दूसरे टॉपिक की तरफ, टॉपिक नंबर 6.2, और इसमें हम पढ़ेंगे कि भाई प्लांट टिश्यूज क्या होने वाले हैं। अब देखो यार, ये एक मेन टॉपिक है इस चैप्टर का, और इसके बाद दूसरा मेन टॉपिक है एनिमल टिश्यू। तो बहुत ध्यान से पढ़ो, प्लांट टिश्यूज दो तरीके के होते हैं। जब भी ये टॉपिक स्टार्ट हो प्लांट टिश्यू का, तो हम दो तरीके के बारे में प्लांट टिश्यूज के बारे में पढ़ते हैं। पहला जिनको यहां पर लिखा गया है मेरिस्मेटिक, या इसको कभी-कभी हम ग्रोइंग टिश्यू भी कहते हैं, ठीक है। और दूसरा वाला होता है परमानेंट टिश्यू, जो ग्रो नहीं करता, परमानेंट टिश्यू। तो प्लांट टिश्यूज कितने तरीके के होते हैं, एक ग्रोइंग टिश्यू, एक परमानेंट टिश्यू। एक एक करके इन दोनों टिश्यूज के बारे में पढ़ते हैं और फिर चलेंगे एनिमल के बारे में, ठीक है। तो सबसे पहले हम पढ़ेंगे मेरिस्मेटिक टिश्यू, और इसके लिए यहां पर एक एक्टिविटी दिया है। ये एक्टिविटी ना बहुत ही मजेदार है भाई साहब। आपको करना क्या है, इस एक्टिविटी के लिए दो ग्लास लेना है, जिसका जो मुंह है, ये जो ये है ना, ये थोड़ा पतला होना चाहिए दोनों ग्लास का, ठीक है, ताकि अगर तुम प्याज रखो तो वो नीचे ना गिर जाए, इस पर अटका रहे। तो आपको करना क्या है, इस एक्टिविटी में दो ग्लास लेना है और प्याज को बिल्कुल ऐसे ही मुंह पे रख देना है, देखो डूब ना जाए, ठीक है। आधा पानी में डुबो के और आधा ऊपर, तो आपने ऐसा रख लिया। आपको इसमें ऑब्जर्व क्या करना है, देखो जब भी ये जो रूट है ना, ये पानी में रहेगा तो ये ग्रो करेगा। पहले दिन हो सकता है ये दो सेंटीमीटर ग्रो करे, दूसरे दिन ये और ग्रो करेगा, ठीक है। ये सब ग्रो करते रहेंगे, ये सब ग्रो करते रहेंगे डे बाय डे। आप दोनों प्याज को देख पाओगे कि इनके जो रूट्स हैं वो डे बाय डे इंक्रीज कर रहे हैं, यानी बढ़ रहे हैं। ऐसा क्यों होता है? क्योंकि जो मेरिस्मेटिक टिश्यू होता है ना, वो बिल्कुल टिप पे पाया जाता है, tip of root and shoot, ठीक है। मेरिस्मेटिक टिश्यू, जिसको हम ग्रोइंग टिश्यू भी कहते हैं, जिसका काम ही है बढ़ना, वो रूट्स के टिप में पाया जाता है, जिसकी वजह से जो पानी में रखने से जो रूट्स हैं ओनियन के ना, वो लगातार बढ़ते रहते हैं। अच्छा, इस एक्टिविटी में एक ट्विस्ट है। कहा गया है कि जो दूसरे जार का ये रूट बढ़ा है ना दो तीन दिन में, इसको कैंची लेके क्या कर दो, काट दो, इसको कैंची लेके काट दो, ये सब काट दो, ये सब काट दो, ठीक है। चलो मैं आपको काट के दिखाता हूं। आपको मान लो ये जो भी बढ़ा हुआ है, इसका जो रूट है ये बढ़ा हुआ है, ठीक है, इसको आपको यहां से कट कर देना है, यहां से, ताकि सब कट हो जाए, नीचे वाला हिस्सा कट हो जाए, बस ऊपर वाला हिस्सा रहे। तो आप देखोगे कि ये वाला जो ओनियन का रूट है वो तो बढ़ता रहेगा, वो तो बढ़ता रहेगा, वो तो बढ़ता रहेगा, लेकिन जहां से हमने दूसरे वाले ओनियन के रूट को काटा है ना, वहां से इसकी ग्रोथ रुक जाएगी। अब इसके पीछे क्या कारण हो सकता है, अब मैं आपको बताता हूं। देखो, हमने बताया आपको कि किसी भी रूट के टिप पर ही होता है क्या, मेरिस्मेटिक यानी ग्रोइंग टिश्यू। जब हम इसको काट देंगे, ग्रोइंग टिश्यू तो सब नीचे गिर गए, तो क्या ये रूट ग्रो करेगा? बिल्कुल नहीं करेगा। ठीक है, तो यही थी हमारी एक्टिविटी और इसी एक्टिविटी पर बेस्ड हमारे पास तीन क्वेश्चंस हैं। आंसर करने की कोशिश करते हैं। पहला है कि which of the two onions has longer roots. हमने जार वन और जार टू, दो जार में ओनियन रखा था। अब बताओ कि लंबा रूट किस जार का होना चाहिए? पहले वाले का, क्योंकि इसमें हमने कैंची से कट नहीं किया था। ठीक है, क्यों ऐसा होगा? क्योंकि इसके जो मेरिस्मेटिक टिश्यू है वो अभी भी रूट्स में प्रेजेंट है, लेकिन इसके मेरिस्मेटिक टिश्यू काटने के बाद ये सब नीचे गिर गए, एकदम किनारे पर ही प्रेजेंट होते हैं। तो जब हमने इनको कैंची से काट दिया तो ये सब क्या कर गए, नीचे गिर गए, जिससे इसकी ग्रोथ रुक गई। Is it okay? दूसरा क्वेश्चन क्या है, do the roots continue growing even after we have remove the tips? क्या हमने जब इसके टिप्स को काट दिया तो ये रूट्स लगातार ग्रो कर रहे थे? नहीं। इसका आंसर क्या होगा? नो। तीसरा, why would the tips stop growing? अब ये रुक, ये ग्रोथ इनकी बंद क्यों हो गई जब हमने काट दिया इनके टिप्स को? तो वाई? बिकॉज ये जो टिप्स थे ना कंटेन मेरिस्मेटिक टिश्यू, इनके अंदर मेरिस्मेटिक टिश्यू था जिसको हम ग्रोथ टिश्यू भी कहते हैं, जो हमने काट के निकाल दिया, इसलिए इसकी ग्रोथ रुक गई। अब इस एक्टिविटी को करने के बाद एक चीज हमने मेरिस्मेटिक टिश्यू के बारे में आइडिया लगा लिया होगा कि जहाँ मेरिस्मेटिक टिश्यू नहीं होता वहाँ प्लांट का जो ग्रोथ होता है रुक जाता है। इतना हमने पता लगा लिया। भाई हमने इसके रूट से जो मेरिस्मेटिक टिश्यू है वो काट दिया, इसकी ग्रोथ बंद हो गई। तो वही लिखा है कि the growth of plants occurs only in certain specific region. आपने देखा कि जो मेरिस्मेटिक टिश्यू है वो एकदम किनारे पर प्रेजेंट है, एक स्पेसिफिक रीजन में प्रेजेंट है, ठीक है, और बाकी हिस्सों में थोड़ी ना प्रेजेंट है मेरिस्मेटिक टिश्यू, राइट। हम, हमने इसको काट दिया, इसकी ग्रोथ बंद हो गई। दिस इज बिकॉज, ऐसा क्यों होता है, क्यों केवल पर्टिकुलर जगह पर ही पाए जाते हैं ये ग्रोइंग टिश्यूज? इसका कारण ये है कि जो ग्रोइंग टिश्यूज होते हैं, जिनको हम मेरिस्मेटिक टिश्यू भी कहते हैं, ये केवल स्पेशलाइज्ड लोकेशन पर पाए जाते हैं, ठीक है। कहां पर पाए जाते हैं मैं आपको आगे चलकर बताता हूं, इनके अलग-अलग टाइप्स होते हैं। देखो लिखा गया है कि depending on the region where they are present, plant के अलग-अलग बॉडी पार्ट पे अलग-अलग तरीके के मेरिस्मेटिक टिश्यू होते हैं। किस तरीके के मेरिस्मेटिक टिश्यू? तीन तरीके के। पहला एपिकल मेरिस्टेम हम कहते हैं इसको, दूसरा लैटरल मेरिस्टेम कहते हैं इसको, और तीसरा इंटरकैलरी मेरिस्टेम, ठीक है। मेरिस्मेटिक टिश्यू जिनका काम है ग्रो करना। हमारे प्लांट में तीन तरीके के मेरिस्मेटिक टिश्यू होते हैं, एपिकल, लैटरल और इंटरकैलरी। इन तीनों का काम है ग्रो करना, लेकिन ये अलग-अलग तरीके से ग्रो करते हैं, जो हम इन तीनों का फंक्शन आगे पढ़ रहे होंगे, ठीक है। एक और इंपॉर्टेंट बात इसने कही है, new cells produced by meristem are initially like those of meristem itself. क्या कहा जा रहा है भाई साहब? कह रहा है कि हमने देखा कि जो मेरिस्मेटिक टिश्यू है वो रूट्स के टिप पर पाए जाते हैं, ठीक है। इनका काम होता है ग्रो करना। ये नए सेल्स बनाते हैं, नए सेल्स बनाते जाते हैं, नए सेल्स बनाते जाते हैं, नए सेल्स बनाते जाते हैं। जो पुराने वाले सेल्स हैं, पहले तो ये जो नए सेल्स बना रहे हैं ये मेरिस्मेटिक टिश्यू है, फिर ये अगले को पास करता है, फिर ये अगले को पास करता है। तो जो पुराने वाले हैं ना, वो अपनी जो डिवाइडिंग कैपेसिटी है वो लूज कर देते हैं और क्या बन जाते हैं, परमानेंट टिश्यू। परमानेंट टिश्यू। समझ में आ रहा है? बस यही बात इस लाइन से लेकर इस लाइन तक कही गई है। क्या कहा गया है कि new cells produced by meristem, पहले तो शुरुआत में वो खुद एक मेरिस्मेटिक टिश्यू होते हैं क्योंकि वो अगले सेल्स को डिवाइड करने में मदद करते हैं, लेकिन जैसे जैसे वो ग्रो करते हैं, मैच्योर होते हैं, इनकी जो कैरेक्टरिस्टिक्स होती है, इनकी जो कैपेसिटी होती है डिवाइड करने की, वो धीरे-धीरे बदल जाती है। ये अपनी डिवाइडिंग कैपेसिटी को छोड़कर परमानेंट टिश्यू बन जाते हैं। They become differentiated as components of other tissues. अब ये मेरिस्मेटिक टिश्यू नहीं रह जाते, अब ये परमानेंट टिश्यू बन जाते हैं। तो आई होप आपको तीन बातें बहुत अच्छे से समझ में आई होंगी कि भाई प्लांट टिश्यूज दो तरीके के होते हैं, meristematic tissue, permanent tissue. Meristematic tissue के बारे में हम पढ़ रहे हैं जो कि तीन तरीके का होता है, एपिकल, लैटरल और इंटरकैलरी। इनका जो नाम है वो इस आधार पर रखा गया है कि ये हमारे प्लांट के बॉडी पर अलग-अलग इलाके में पाए जाते हैं। कुछ टॉप पर पाए जाते हैं इसलिए इनका नाम एपिकल है, कुछ बीच में पाए जाते हैं इसलिए इनका नाम इंटरकैलरी है, ठीक है, कुछ लैटरल कहे जाते हैं। ये इनका नाम के हिसाब से इनका फंक्शन है जो अब हम अगले पैराग्राफ में पढ़ रहे होंगे। So moving to the different types of meristems. सबसे पहले मैं आपको ये पिक्चर दिखा देता हूं, ठीक है। अब ये क्या है, मान लो हमारा ये प्लांट है। अब इसमें तीन तरीके के मेरिस्टेम दिए गए हैं। मैंने आपको बताया कि जो एपिकल मेरिस्टेम होता है, इनके पोजीशन के आधार पर इनका नाम है। एपिकल मतलब टॉप होता है, ठीक है। अच्छा, तो ये जो सबसे टॉप वाला इलाका होता है प्लांट का, जो सबसे टॉप वाला होता है, यहां पर होता है एपिकल मेरिस्टेम, जो कि क्या करता है, सीड्स के अंदर से नए-नए, अ, सीडलिंग्स निकालता है, ऐसे प्लांट को ग्रो करता है। ये होता है एपिकल मेरिस्टेम। दूसरा एक इंटरकैलरी मेरिस्टेम है जो कि नोड पर पाया जाता है। नोड क्या होता है आप पिक्चर में देख सकते हो, यानी जो इसका गांठ होता है जिसको हम कहते हैं, ठीक है। इसका काम क्या होता है, इसका काम होता है लेंथ को इंक्रीज करना, स्टेम के, स्टेम के लेंथ को ये क्या करता है, बढ़ाता है, बढ़ाता रहता है, बढ़ाता रहता है। अच्छा, लैटरल मेरिस्टेम, लैटरल मतलब होता है एकदम लॉन्गिट्यूडनल, खड़े खड़े। लैटरल मतलब क्या होता है, खड़े खड़े ऐसे, ठीक है, बिल्कुल ऐसा। तो लैटरल, अभी देखो जो एपिकल है वो बिल्कुल ऐसे ऐसे पाया गया, इंटरकैलरी भी ऐसे ऐसे पाया गया, लेकिन जो लैटरल होता है वो लॉन्गिट्यूडनल डायरेक्शन में होता है, ऐसे लॉन्गिट्यूडनल डायरेक्शन में होता है, ठीक है। तो इसलिए इसको हम लैटरल कहते हैं। इसका फंक्शन क्या होता है, ये चौड़ाई को बढ़ाता है, गर्थ को बढ़ाता है, ठीक है। स्टेम का जो चौड़ापन है, थिकनेस है, वो लैटरल मेरिस्टेम की वजह से होता है। तो लैटरल मेरिस्टेम थिकनेस को देखता है, ठीक है, thickness of plant. Intercalary length of stem, length of stem और एपिकल सीडलिंग्स बनाता है, सीड में से नए-नए प्लांट्स उगाता है, सीडलिंग ऑफ सीड्स। तो पिक्चर से आपको समझ में आ गया होगा कि ये डिफरेंट टाइप्स ऑफ जो मेरिस्मेटिक टिश्यूज हैं वो अलग-अलग जगह पर पाए जाते हैं। कहां-कहां पाए जाते हैं मैंने आपको बता दिया। अब इन तीनों तरीके के टिश्यूज का फंक्शन दिया गया है जिसको बहुत ही ध्यान से पढ़ने की जरूरत है। फंक्शन क्या है इन तीनों टिश्यूज का? सबसे पहले हम एपिकल मेरिस्टेम के बारे में पढ़ते हैं। Is present at the growing tips of the stems and roots and increases the length of the stem and the root. सबसे पहले एपिकल मेरिस्टेम कहां कहां पाया जाता है? Tips of stems and roots, ठीक है, यानी सबसे टॉप पर मैंने दिखाया था ना कि जो सबसे टॉप वाला इलाका होता है प्लांट का, यहां पर आपको मिलेगा एपिकल मेरिस्टेम। या तो जो रूट वाला इलाका होता है रूट के टिप पर, सबके किनारे ही मिलता है एपिकल मेरिस्टेम, क्योंकि इसका नाम ही है टॉप पर, ठीक है, एकदम टॉप पर रहता है ये, एकदम टिप पर, एकदम किनारे रहता है, इसलिए एपिकल मेरिस्टेम है। तो स्टेम और रूट्स के किनारे पाया जाता है और इसका काम होता है length of stem and root, root और स्टेम की लेंथ को बढ़ाना। देखो स्टेम की लेंथ तो हम इसको नहीं कह सकते प्रॉपर, हम कहेंगे लेंथ ऑफ टिप, ठीक है, ये जो टिप है ये और बढ़ती जाती है और बढ़ती जाती है, इसकी लेंथ बढ़ाने के लिए एपिकल मेरिस्टेम होता है। The girth of the stem यानी चौड़ाई बढ़ाने के लिए हमारे पास लैटरल मेरिस्टेम है, जो कि कहां पाया जाता है, ये, अ, हमारे यहां पर स्टेम में ही पाया जाता है, स्टेम में पाया जाता है, स्टेम में पाया जाता है, लॉन्गिट्यूडनल वे में होता है ये, जो क्या करता है, इसकी चौड़ाई यानी गर्थ बढ़ाता है, ठीक है, इसको चौड़ा करता है स्टेम को। और तीसरा होता है इंटरकैलरी मेरिस्टेम, जो कि कई पौधों में कहां देखा गया है, नोड पर, यानी इसके गांठों पर। और इसका काम क्या होता है, length of stem, length of stem को बढ़ाना। आई होप यहां तक समझ में आ गया होगा। अब आखिरी कुछ लाइंस हैं जो हम इस वीडियो में कवर करने वाले हैं, सो बहुत ही दिल थाम के बैठिएगा क्योंकि परमानेंट टिश्यू हम अगली वीडियो में पढ़ने वाले हैं, ठीक है। तो cells of meristematic tissue are very active. कहा क्या गया है कि जो मेरिस्मेटिक टिश्यू होते हैं इनका नाम ही होता है ग्रोइंग टिश्यू, बढ़ने वाले और बढ़ाने वाले टिश्यू। तो ये काफी एक्टिव रहते हैं, ये लगातार डिवाइड करते रहते हैं। अगर हम मेरिस्मेटिक टिश्यू के एक सेल की बात करें तो इनका सेल कैसा रहता है? सबसे पहले तो डेंस साइटोप्लाज्म। इनके सेल की जो खासियत होती है वो क्या होती है? सबसे पहला साइटोप्लाज्म डेंस होता है। साइटोप्लाज्म, साइटोप्लाज्म क्या होता है? सेल के अंदर जो लिक्विड पाया जाता है इसको हम साइटोप्लाज्म कहते हैं। तो ये काफी घना होता है, इसका लिक्विड काफी डेंस होता है। अच्छा, दूसरी प्रॉपर्टी क्या होती है? Thin cellulose walls and prominent nuclei. जो ये सेल वॉल्स होते हैं मेरिस्मेटिक टिश्यू के, वो काफी पतले होते हैं, ठीक है, थिन सेल वॉल्स। ये क्यों होते हैं? क्योंकि भाई सेल वॉल्स अगर पतले नहीं रहेंगे तो वो ग्रो नहीं कर पाएंगे, राइट। अच्छा, तीसरी कैरेक्टरिस्टिक होती है कि इनकी जो न्यूक्लियाई होती है काफी स्ट्रांग होती है, स्ट्रॉन्ग न्यूक्लियाई। न्यूक्लियाई किसको कहते हैं हम? न्यूक्लियाई किसको कहते हैं हम? देखो न्यूक्लियाई हमारे सेल के अंदर जो न्यूक्लियस पाया जाता है, न्यूक्लियस के अंदर जो लिक्विड होती है उसको हम न्यूक्लियाई कहते हैं, न्यूक्लियस, राइट। अच्छा, इतना समझ में आ गया। दे लैक वैक्यूल्स। एक चीज और होता है मेरिस्टेमेटिक टिश्यू के अंदर कि इनके अंदर वैक्यूल्स नहीं होते हैं, नो वैक्यूल्स। जितनी बातें मैंने लिखी है मेरिस्टेमेटिक टिश्यू के बारे में ये बहुत ही इंपॉर्टेंट है। आप आराम से थ्री नंबर के क्वेश्चन में या पांच नंबर के क्वेश्चन में इन आंसर को लिख सकते हो, थोड़ा सा अपने मन से बना के कि भाई जो मेरिस्टेमेटिक टिश्यू होते हैं इनका साइटोप्लाज्म काफी घना होता है, डेंस होता है, इनके सेल वॉल्स काफी पतले होते हैं, स्ट्रॉन्ग न्यूक्लियाई होती है और वैक्यूल्स नहीं होते हैं। अब एक चीज एज अ होमवर्क मैं तुमको देके जा रहा हूं, can we think why they would lack vacuoles? आपको पता है कि मेरिस्टेमेटिक टिश्यू के अंदर वैक्यूल्स यानी खाली जगह क्यों नहीं होता है? अब आप इसका पता लगाइए एज अ होमवर्क, जो मैं आपको अगले वीडियो के स्टार्टिंग में ही बता दूंगा। अगली वीडियो जस्ट दो दिन के बाद आपको परमानेंट टिश्यू पर देखने को मिलेगी। ये एक लंबा टॉपिक है जिसमें हम सिंपल परमानेंट और कॉम्प्लेक्स परमानेंट दोनों टिश्यूज पढ़ रहे होंगे। तो I hope आपको ये वीडियो पसंद आया होगा। और ये जो चैप्टर है हमारा, chapter number six, that is tissue, क्या हम पढ़ रहे हैं? हम पढ़ रहे हैं टिश्यूज, ठीक है। तो ये चैप्टर मजा आ रहा होगा पढ़ने में। आगे पढ़ने के लिए और भी पार्ट्स देखने के लिए educational hix को सब्सक्राइब करें। मिलते हैं एक और वीडियो में, तब तक के लिए bye bye, take care, love you all, जय हिंद।